साथियों नमस्कार। साथियों, आज उत्तर प्रदेश में वर्तमान की आदित्यनाथ जी की सरकार को अब पाँच साल पूरा होने को है, महज छः सात महीने बचे हुए हैं। और इन पाँच सालों में आदित्यनाथ जी ने सिर्फ और सिर्फ उत्तर प्रदेश के करोड़ों बेरोजगार नौजवानों को नौकरियों का इश्तिहार देखे, फर्जी विज्ञापन निकालकर और बड़े-बड़े बयान देकर अखबारों में सिर्फ और सिर्फ भरमाने का काम किया। अभी आपने दो महीने पहले देखा कि किस तरीके से अब एक नया इनका फरमान जारी हो गया कि उत्तर प्रदेश में PET के पहले एग्जाम देने पड़ेंगे उत्तर प्रदेश के तमाम प्रतियोगी छात्रों को, यानी प्रारंभिक अर्हता परीक्षा अब आपको पास करनी पड़ेगी। पहले, पहले ये क्या होता था कि सरकार भर्ती निकालती थी, नौजवान उस पर आवेदन करता था, परीक्षा देता था और पास होकर फिर वो नौकरी लेता था। अब इन्होंने नए तरीके का एक जाल फैला दिया है ताकि हर बार उत्तर प्रदेश के नौजवानों को नौकरियों से भ्रमित किया जाए, जो उनके मुद्दे हैं उनसे भ्रमित किया जाए। आज एक और फैसला कल आया। अब आदित्यनाथ जी की सरकार कह रही है कि उत्तर प्रदेश में टीईटी जो है, जो बच्चे पास होते हैं वो आजीवन मान्य कर दिया जाएगा और उससे कई लाख बच्चे लाभान्वित होंगे। आप हर बार उत्तर प्रदेश में एक नया मुद्दा डाल देते हो बहस का। उनहत्तर हजार सहायक शिक्षक भर्ती अभी तक पूरी नहीं हुई, कहीं आरक्षण घोटाला मिल रहा है, कहीं कुछ घोटाला मिल रहा है। अड़सठ हजार पांच सौ की जो भर्ती आई शिक्षक की, अभी वो तक वो, वो पूरी नहीं हो पाई। उसी उत्तर प्रदेश में शिक्षा मित्र जो सुहागिन महिलाएं थी, अपना सर मुंडवाने का, उनके मुंडवा के विरोध करती हैं। तो उत्तर प्रदेश में आप हर बार कभी PET लाते हो, कभी टीईटी लाते हो, सिर्फ और सिर्फ उत्तर प्रदेश के नौजवानों को गुमराह करने के लिए। कितनी भर्ती आपने निकाली, कितनी भर्ती क्लियर हुई, इस पे अभी तक सरकार का कोई भी श्वेत पत्र जारी नहीं हुआ। तो सरकार से मेरी ये मांग है आदित्यनाथ जी से कि महज सात महीना बचा हुआ है आपकी सरकार का, इन बचे हुए सात महीने में अगर उत्तर प्रदेश के नौजवानों का आप कुछ भला करना चाहते हो तो कम से कम जो लंबित भर्तियां हैं उनको क्लियर करने का काम करिए। अन्यथा जिस तरीके से हर रोज चेहरा चमकाने के लिए आप अखबारों में विज्ञापन दे देते हो, कभी टेट का, टेट की बात करके कि आजीवन वो मान्य रहेगा, आजीवन मान्य होने से क्या उसको नौकरी मिल जाएगी? आप नौकरी निकालते नहीं हो, जो नौकरी निकालते हो उसमें लाठियां मारते हो जब आवेदन, जब आवेदन करता है, जब अपनी नियुक्ति मांगने जाता है। तो उत्तर प्रदेश का नौजवान आपकी इन चालाकी को, आपके फर्जी फरमानों को समझ चुका है। 2022 में महज आठ महीने बचा हुआ है, उत्तर प्रदेश का करोड़ों नौजवान आपकी सरकार को नेस्तानाबूद करने का काम करेगा। बहुत बहुत धन्यवाद।